नमस्कार दोस्तो हम सभी जानते हैं कि हमारे चीवर में कोई ना कोई जूड़ी हुई बाते हमारे जनम से रिलेटिड होती है यदि आपकी जनम की तारीक एक, दस, उननिस और अटाइस इन में से हैं चाहे कोई सब भी महिना हो यदि इन में से आपकी कोई सी भी तारीक में आपका जनम हुआ है तो आपके सूरे सबसे ज़्यार खास माना जाता है उपलाधी भी आपको उसी चीज़ की दी जाती है जॉइन कर्थी तो बहुंद कर्ता न में उसमाद में करते हैं कि केर्येर को लेकर हमेशआ घ्राया जोश्थते रहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके ये शाल सब दोबह जैसाइस Вамा जाने वाराई है आपके केर्ये दोबहुता मत्रीचिंगे हो वहें सभी आपके लिए benefit लेकर आने वाली है यदि आपके इस तारिक में किसी भी तारिक में आपका जनम हुआ है तो आप जिस भी कारे को शुरू कर रहे हैं वहें कारे में आपको profit मिलेगा शुरू बात में आपको थोड़ी बहुत तो दिख के दे या फिर problem तो आएंगी ही लेकिन बार में ये problem जदी ही दूर हो जाएंगी और जब problem दूर हो जाएंगी तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा लाग मिलने वाला है आपको सभी तरह की जितनी भी परिशानिया है वहें सब परिशानिया तूर होने वारी हैं यदि आप love life के उपर हैं या फिर किसी से फ्यार करते हैं तो आपका उसका decision भी थोड़ा सोच समझ के लेजिएगा क्योंकि love life में आपको कोई problem ना हो तो उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको पहले सोचने और समझने की ज़रूरत है यदि आप उसके बारे में सोचते और समझते हैं और जानते हैं उसके हिसाब से आप अपने जीवन में बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं यदि आप चाहते हैं कि अपनी कारे को और भी अच्छा बना सकें और अपनी जीवन में सारी चीजे पास सकें तो उसके लिए जरूरी है कि आप अपने पास कुछ ना कुछ ऐसी चीज़े रखनी चाहिए जिसके लिए आप के लिए उपयोगिक हो। यदि आप अपने केरियर को शुरुबादी कर रहे हैं तो आप केरियर में ये भी बात ध्यान रखें केरियर में आप चाहे डॉक्टर हो या फिर विसली घर के लिए या फिर आप कोई मेडिसिन की दुकान खोल रहे हैं या फिर कोई भी दुकान खोल के बैठे हुए हैं तो आपको वे 2017 काफी फाइदे बन रहेगा आपके जीवन में जितनी भी समझ से 2016 में आई हैं उनसे आपको छुटकारा मिलेगा और 2017 आपके लिए कुछ अच्छा ही लेकर आया है इसलिए 2017 में आपके शुरुवात में होने बारी बार में आके जाकर बहुत अच्छी ज़्यादा खुश्या देने वारी है तो आप 2017 में अपने मन चाहा काम केजिए और मन चाहा काम करके अपने जीवन को और भी अच्छा बनाएए ताकि 2017 आपका और भी अच्छा बन सके मेरी इस वीडियो को लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना भूलेजिए